दोस्तों, खाड़ी देशों में तनाव कम होने का नाम नहीं ले रहा है। अब ईरान में दो दिन पहले बुधवार को हुए दो बम धमाकों के बाद वहाँ के हालात और ज़्यादा टेंशन से भर गए हैं। इस दौरे धमाकों में करीब सौ लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। ईरान अब इस हमले का बदला लेने पर आमादा हो गया है और इसके लिए उसने अपने यहाँ मौजूद जामकरन मस्जिद पर लाल झंडा लगा दिया है। दोस्तों, ये लाल झंडा कोई आम लाल झंडा नहीं है, बल्कि ईरानी लाल झंडा बदले की कसम का एक प्रतीक माना जाता है, अलामत मानी जाती है, क्योंकि जब जब ये लाल झंडा जामकरण मस्जिद पर लगा है तब तब यहाँ पर तूफ़ान आया है, खास तौर से वहाँ पर जहाँ से बदला लेने के लिए ईरानी सोच लेते हैं। ईरान ने दोहरे आतंकी धमाकों का बदला लेने के लिए ये लाल झंडा लगाया है। ईरान की तरफ़ से पांचवी बार बदले वाला लाल झंडा लगाया गया है। आखिरी बार अगर हम बात करें, इससे पहले जनरल सुलेमानी की हत्या के बाद भी ईरान ने मस्जिद पर लाल झंडा फहराया था। ईरान में हुए दो धमाकों की ज़िम्मेदारी आईएस ने ली है, इस्लामिक स्टेट ने ली है। इस्लामिक स्टेट की तरफ़ से हमले की ज़िम्मेदारी लिए जाने के बाद ईरान इतना भड़का बैठा है कि उसका बस ना चले तो वो अभी हमला कर डाले और वो आईएस को सबक सिखाने की अब फिराक में है। ईरान की तरफ़ से यह अहद लिया गया है, संकल्प लिया गया है कि वो ईरान में हुए बम धमाकों का ज़रूर बदला लेगा। ईरानी समाचार एजेंसी है इरना, इसी का हवाला टीवी नाइन ने भी दिया है, जिसकी रिपोर्ट हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के सर्वोच्च नेता हैं आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई। ये एक वर्ल्ड लीडरशिप रखते हैं, काफ़ी बड़े नाम हैं। इन्होंने भी इन हमलों के बाद एक पैगाम जारी किया, जिसमें उन्होंने जितने भी मुजरिमीन हैं, दोषी हैं, उनके लिए सजा भुगतने की चेतावनी दी है, इंतबाह दिया है कि अब वो नहीं बचेंगे। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि इस्लामिक स्टेट की तरफ़ से ईरान पर हमला, ईरान और उसके जो समर्थित हिजबुल्लाह है और हूती जो फोर्सेस हैं, उसको खुला चैलेंज एक तरीके से आईएस ने दिया है। ऐसे में यहाँ पर इनके बीच जंग तेज होने की उम्मीद जताई जा रही है। आपको बता दें कि इससे पहले भी तीन जनवरी को साल 2020 में अमेरिका के ड्रोन हमले में मारे गए उनके चीफ ईरानी जनरल की याद में यहाँ पर कार्यक्रम आयोजित किया गया था और इसी दौरान ये दो बम धमाके हुए हैं, बड़े धम धमाके थे ये, जिसमें करीब सौ या पचानवे लोगों की जो है मौत हो गई है। आपको बता दें 200 से ज़्यादा लोग इन धमाकों में घायल हुए हैं और इस हमले को इस्लामिक स्टेट, इस्लामिक देश में 1979 में, इस ईरान के अंदर ही 1979 में एक इस्लामिक क्रांति हुई थी। उस दौरान बहुत ही घातक यहाँ पर हमले होते थे। ये अब बताया जा रहा है कि उन हमलों के बाद से ये जो धमाके हुए हैं, इसमें जो तबाही हुई है, ये उसके बाद ईरान में सबसे बड़ी तबाही है। अपने दर्शकों को हम ये बताना चाहते हैं कि ये जो दोहरे धमाके ईरान में हुए हैं, ये ईरान का एक शहर है करमान, वहां पर हुए हैं, जो राजधानी तेहरान से 820 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। पहले आतंकी हमलों में 103 लोगों के मारे जाने की जानकारी थी, लेकिन इसके बाद जो ईरानी अधिकारी हैं उनके उन्होंने इन आंकड़ों में संशोधन किया और कहा कि मरने वालों का नाम दो तीन बार दर्ज कर दिया गया था, इसलिए ये संख्या ज्यादा थी। वैसे असल में पचानवे लोग ही मरे हैं। आपको बता दें, ये रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के कुद्स फोर्स के चीफ रहे हैं जनरल कासिम सुलेमानी, सब जानते हैं उनका कत्ल हुआ था और उसके बाद कितनी पॉलिटिक्स गर्मा गई थी वर्ल्ड लेवल पर, सब जानते हैं। उनके कत्ल को चार साल पूरे हुए हैं, उनकी बरसी थी और इस मौके पर एक प्रोग्राम रखा गया था जो उनकी कब्रगाह के बिल्कुल पास ही ये प्रोग्राम रखा गया था और इसी प्रोग्राम में ये दो बम धमाके हुए 20 मिनट के अंतराल में। ईरान के आंतरिक मामलों के मंत्री हैं अहमद वहीदी, उन्होंने बताया कि पहला धमाका दोपहर करीब तीन बजे हुआ, जबकि दूसरा धमाका पहले धमाके के ठीक 20 मिनट बाद तीन बजकर बीस मिनट पे हुआ। और जो ये दूसरा धमाका हुआ ना दर्शकों, इसके अंदर ही सबसे ज्यादा जो जानें हैं वो गई हैं। हाल फिलहाल में ये जो दोहरे धमाके हुए हैं, ये बेरूत में इजरायली हमले में हमास के डिप्टी चीफ के मारे जाने की घटना के एक दिन बाद हुए हैं। इस पूरे घटनाक्रम में भारत की तरफ से भी जो है बयान सामने आया है। भारत ने इस पूरे घटना पर अपना दुख जाहिर किया है और भारत के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं रणधीर जायसवाल, उन्होंने कहा है कि भारत पीड़ितों के परिवारों और घायलों के साथ खड़ा है। खैर, इन्हीं बम धमाकों के चलते ईरान खासा नाराज है, जिससे इजराइल या अमेरिका ठिकानों पर अब जल्द ही ईरान का कोई बड़ा हमला होना तय है। और इसी के चलते ईरान ने जामकरन मस्जिद के गुंबद पर जवाबी कार्रवाई की अलामत के तौर पर लाल झंडा फहराया है। जैसा कि इस मस्जिद पर आखिरी बार बदला लेने का झंडा 3 जनवरी 2020 को कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद फहराया गया था। ईरानियों ने इराक में एन अल असद में अमेरिकी बेस पर बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया था, जो कि सुलेमानी के कत्ल का बदला था और इसी के बाद इस झंडे को इस मस्जिद से हटा दिया गया था। और अब एक बार फिर से ये झंडा इस मस्जिद पर लगा है। तो अब देखना यह होगा कि ईरान इस झंडे को उतारने के लिए क्या कारनामा अंजाम देता है। ताजा अपडेट के लिए बने रहिए आप the nation के साथ।